Parenting and bullyism. Bullyism जो है वो सिर्फ स्कूल की हद तक महदूद नहीं होती। जब हम बुलीज़म की बात करते हैं और बुली की बात करते हैं तो ये देखना ज़रूरी है कि जो बुलिंग है वो हो क्यों रही है, और इसमें जो है वो पेरेंटिंग स्टाइल्स का देखना बहुत ज़रूरी है और उसका तज्जिया करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे की जो डोमेस्टिक बैकग्राउंड है उसको जांचना, उसको परखना बहुत ज़रूरी है और ये देखना बहुत ज़रूरी है कि जो वालिदैन हैं उन्होंने बच्चे की तरबियत कैसे की है। आमतौर पर यह देखा जाता है कि जो बुलीज़ हैं वो ऐसे घरानों से आते हैं जहाँ पर वालिदैन या तो उनका बहुत सख्त रवैया होता है या उनका रवैया जो है वो इंतहाई नर्म होता है। तो जैसे हमने परमिसिव लर्निंग स्टाइल्स की बात की थी, अथॉरिटेरियन लर्निंग स्टाइल्स की बात की थी और ये देखा था कि ये जो दोनों लर्निंग स्टाइल्स हैं ये कारामद साबित नहीं होते बेहतर टीचिंग एंड लर्निंग में। उसी तरह हम जब पेरेंटिंग की बात करते हैं तो जब बहुत ज़्यादा सख्त रवैया घर में अपनाया जाता है या बेहद नरम रवैया अपनाया जाता है तो ये दोनों रवैये जो हैं ये मुस्बत साबित नहीं होते बच्चे की तरबियत के अमल में। इसलिए ये देखना बहुत ज़रूरी है कि वो बच्चा जो बुलिंग जो है उसका इजहार कर रहा है, वो जो बुली बनकर सामने आ रहा है, या वो बच्चा जो विक्टिम बन रहा है, इन दोनों के घरानों को देखना बहुत ज़रूरी है। What are the practices at home, how do parents deal with children, ये देखना बहुत ज़रूरी है। तो पेरेंटिंग स्टाइल्स का एनालिसिस बहुत ज़रूरी है और ये एनालिसिस जो है ये सही तौर पर काउंसलर्स कर सकते हैं। अगर स्कूल्स में काउंसलर्स मौजूद हैं तो वो बेहतर तरीके के साथ ये तज्जिया कर सकते हैं कि ख़ास एक तालिब इल्म जो बुली है या विक्टिम है उसका जो है शख्सियत का सही तज्जिया तभी हो सकता है जब उसके घर के माहौल का तज्जिया हो सके, और घर के माहौल में जो वालिदैन हैं वो एक अहम किरदार अदा करते हैं, और वालिदैन के साथ साथ जो घर में बहन भाई हैं या दीगर जो हैं घर वाले हैं वो भी एक अहम रोल अदा करते हैं। तो इन सब का तज्जिया करना बहुत ज़रूरी है। इसमें ये बात जो है समझनी बहुत ज़रूरी है कि बच्चे जो हैं वो जिन घरानों से आते हैं वहाँ पर जो माहौल है वो क्या है। आमतौर पर ये देखा जाता है कि जो अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग स्टाइल है वो बेहतरीन पेरेंटिंग स्टाइल है, जिसमें पेरेंट्स जो हैं, वालिदैन जो हैं, वो सख्ती तो करते हैं मगर उसके साथ साथ वो बच्चों को जो है वो आज़ादी भी देते हैं। They give children some kind of independence so that children can think on their own. That is very important. So it is seen that authoritative parenting style is best and it can lead to better upbringing of children.
वो बच्चे जो अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग स्टाइल्स को फेस करते हैं वो बेहतर तरीके के साथ स्कूल में एडजस्ट करते हैं और उनके बुली बनने के या विक्टिम बनने के दोनों चांसेस जो हैं वो कम होते हैं। वो एक नॉर्मल तरीके के साथ अपनी ज़िंदगी स्कूल में गुजारते हैं, घर में भी जो है घर का माहौल जो है वो बेहतर होता है और उनको पता होता है कि उन्होंने बड़ों से कैसे बात करनी है, छोटों से कैसे बात करनी है, क्योंकि स्टाइल अथॉरिटेटिव होता है। तो ये देखा गया है कि जब पेरेंटिंग स्टाइल अथॉरिटेटिव हो वहाँ पर बुली बनने के चांसेस जो हैं वो कम होते हैं। जहाँ अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग स्टाइल होता है वहाँ पर जो बच्चे हैं उनमें सेल्फ डिटर्मिनेशन आती है, एक आज़ाद सोच आती है, और जब आज़ाद सोच होती है तो तब चीज़ों का तज्जिया बेहतर तरीके से हो सकता है। और बच्चों को, तालिब इल्मों को हमें ये आज़ादी ज़रूर देनी चाहिए कि वो ख़ुद से तज्जिया करें। They should self analyze, they should self reflect. Self reflection is very important. जहाँ पर सेल्फ रिफ्लेक्शन होगी वहाँ पर सेल्फ डिसिप्लिन आएगा, और जहाँ पर सेल्फ डिसिप्लिन आएगा वहाँ इस किस्म के जो इंसिडेंट्स हैं वो बेहद कम होंगे। तो आप जब पेरेंट्स से भी बात करें, जब स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन पेरेंट्स से भी बात करे, तो ये ज़रूर जानने की कोशिश करें कि वहाँ पर पेरेंट्स जो हैं उनका अपने बच्चों के साथ रवैया कैसा है, क्योंकि बाज़ औक़ात जो कॉज होता है, जो बुलिंग का कॉज या विक्टिम बनने का जो कॉज है वो स्कूल में पिन्हा नहीं होता, वो कॉज जो है बाज़ औक़ात घर में होता है। तो it is very important to analyze these situations as far as bullying incidents are concerned.